अपर्णा जी कामना जी का बहुत बहुत शुक्रिया मैं बहुत उम्र में चोटा हूँ तो मुझे मौका देने के लिए हुसला देने के लिए और मनसूर उस्मानी साब का भी बहुत शुक्रिया मतलब ये तो बिल्कुल ठीक कहा आपने कि अपर्णाजी से उम्र में आप छोटे हैं लेकिन बराबर खड़े होके देखिए का कद में आप बड़े हैं दूसरी बात ये है कि मिया मुशाहिए में कलाम सुनाईए उम्र का कहां दिकर ले बैठे ये जुरूरी नहीं है मैं आपके फर्मान पर लिखी है पिछले साल के वो भी सुनाओंगा वैसरी पहली एक नजम है कि किस तरह नेता मतलब अहिंसा के पर्दों में छुपके हिंसा करते हैं तो उसके उपर मैंने एक नजम लिखी है नजम का उन्वान है छिपकली खाकी रंग दीवारों पर लटकती गांधी जी की बड़ी सी फोटो के पीछे से दुपहरी में एक लंबी भूरी सी छिपकली निकलती है खाकी रंग दीवारों पर लटकती गांधी जी की बड़ी सी फोटो के पीछे से दुपहरी में एक लंबी भूरी सी छिपकली निकलती है रेंग कर खमोशी से इर्द गिर्द फोटो के गश्ट ये लगाती है और जैसे ही कोई कीट पतंगा ओड़कर पास से गुजरता है धर दबोच लेती है पंख नोच देती है मास चवा जाती है जिन्दा निगल जाती है फिर बड़े सलीके से जैसे कुछ हुआ ना हो कोई भी मरा ना हो रेंगती हुई वापस गांधी जी की फोटो के पीछे लौट जाती है वाँ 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 क्या करना है हुसें वाँ वाँ अजिए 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 तो एक और मंसूर साब ने कहा था कि अकल के रास्ते ना चलिए कभी दिल के रास्ते भी चलिए तो एक नजम लिखी है मैंने दो खत तो मेरी मेज पर तुम्हारे लिखे दो खत रखे हैं एक जो बरसो पहले का है एक जो तुमने कल भेजा जो खत बरसो पहले का है उस पर छिड़की इत्र की बूंदे भीनी भीनी महक रही है तुम्हारे लवजों की चिंगारियां अब भी उस पर देहक रही है मेरा नाम लिखा है हक से शायद इसी लिए कागस की शवुफ्तगी बरकरार भी है ये जर्द अब तक हुआ नहीं है जो खत तुमने कल भेजा है पहले खत से बड़ा जुदा है कागस का चहरा देखू तो मेला है उत्रा उत्रा है मुझे यकी है बहुत यकी है इसे किसी और ने लिखा है सन्नाटों की बू है इसमें नाखुनों की धार है इसमें मिसरों में कोई लोच नहीं है लफ़ बहुत बेजार है इसमें तल्ख लकीरें खिची हुई है उल्जन इन में बसी हुई है सो मैंने इन दोनों खतों को दो हाथों में बांट लिया है और ख्यालों के तूफां से एक ख्याल को छाट लिया है के इन खतों को लिखने वाले दो शक्सों में से एक शक्स को आज मैं यकसर भुला ही दूँगा इन दो खतों में से एक खत को आज में जाना ज़ला ही दूँगा तुम ही बताओ कौन सा खत मैं आज जलाओं कौन सा खत मैं आज जलाओं क्या कहना है बहुत अच्छा हुसेन हिदरी और एक नजब है कि कई वर आप बहुत वक्त तक लिखते नहीं है तो आप लिखना चाहते हैं तो उसके उपर एक नजम लिखी है मुद्दत कि हमारा हाथ लो पकड़ाओ कलम रखो कागस पर हमारी उंगलियों पर जाने कपसे गीत रखे हैं तुम्हारी उंगलियों के लम्स की धुन को ये तरसे हैं हमारा हाथ लो पकड़ाओ कलम रखो कागस पर हमारी उंगलियों पर जाने कपसे गीत रखे हैं तुम्हारी उंगलियों के लम्स की धुन को ये तरसे हैं कलाई पर तुम्हारी धड़कनों की ताल से मिलती हमारी नब्ज की ताले जिजकती हैं ठिटकती हैं बड़ी थम थम के चलती हैं सियाही गीले काजल की लिखेते खत तुम्हें जिस से वो अब पिहले अंधेरों सी मेरी नसनस में ढ़लती है हमारी फिक्र जो तुम्हारी दिल बस्ती में रहती थी तुम्हारी कैफियत के कारवा के साथ चलती थी वो अब तारीक राहों पर बिना शम्मा बिना रहबर कहीं तनहां भटकती है बड़ी मायूस रहती है हमारा हाथ लो पकड़ाओ कलम रखो कागस पर नजाने कितनी मुद्दत से नहीं लिखा है हमने कुछ ना कोई नजम ना कोई गजल ना ही तुम्हारा नाम एक नजम मैंने लिखी थी हिंदुस्तानी मुसल्मानों के उपर कि मतलब हम कितने अलग-अलग हैं कितनी आवाजे हैं और कई बार एक रंग में ढाल लिया जाता है उन्हें तो इस नजम का नाम है हिंदुस्तानी मुसल्मान सडक पे सिगरेट पीते वक्त जो अजा सुनाई दी मुझको तो याद आया के वक्त है क्या और बात जहन में ये आई मैं कैसा मुसल्मा हूँ भाई मैं शीया हूँ या सुन्नी हूँ मैं खोजा हूँ या बहरी हूँ मैं गाओं से हूँ या शहरी हूँ मैं बागी हूँ या सूफी हूँ मैं कौमी हूँ या ढूंगी हूँ मैं कैसा मुसल्मा हूँ भाई मैं सजदा करने वाला हूँ या जटका खाने वाला हूँ मैं टोपी पहन के फिरता हूँ या दाड़ी उड़ा के रहता हूँ मैं आयत कॉल से पढ़ता हूँ या फिल्मी गाने रमता हूँ मैं अल्ला अल्ला करता हूँ या शेखों से लड़ पढ़ता हूँ मैं कैसा मुसल्मा हूँ भाई मैं हिंदुस्तानी मुसल्मा हूँ दककन से हूँ यूपी से हूँ भोपाल से हूँ दिल्ली से हूँ बंगाल से हूँ गुजराच से हूँ हर उची नीची जाच से हूँ मैं ही हूँ जुलाहा मोची भी मैं डाक्टर भी हूँ, दरजी भी, मुझमें गीता का सार भी है, एक उर्दू का अखबार भी है, मेरा एक महिना रमजान भी है, मैंने किया तो गंगा सनान भी है अपने ही तौर से जीता हूँ, एक दो सिगरेट भी पीता हूँ, कोई नेता मेरी नस-नस में नहीं, मैं किसी पार्टी के बस में नहीं, मैं हिंदुस्तानी मुसल्मा हूँ खूनी दर्वाजा मुझ में है, एक भूल भूलया मुझ में है, मैं बाबरी का एक गुम्बद हूँ, मैं शहर के बीच में सरहद हूँ, जुग्गियों में पलती गुरुबत मैं, मदरसों की तूटी सी छत मैं, दंगों में भड़कता शोला मैं, कुर्टे पर खून का धबा मैं हिंदुस्तानी मुसल्मा हूँ, मंदिर की चौखट मेरी है, मस्जित के किबले मेरे है, गुरुद्वारे का दर्बार मेरा येशु के गिर्जे मेरे है, सौ में से चौधा हूँ लेकिन, चौधा ये कम नहीं पड़ते हैं, मैं पूरे सौ में बसता हूँ, पूरे सौ मैं पूरे 100 में बस्ता हूँ, पूरे 100 मुझे में बस्ते हैं, मुझे एक नजर से देखना तू, मिरे एक नहीं 100 रहे हैं, 100 रंग कहें, किरदार मेरे 100 कलम से लिखी कहानी हूँ, मैं जितना मुसलमा हूँ, मैं उतना candy students हूँ, मैं हिंदुस्तानी मुसल्मा हूँ मैं हिंदुस्तानी मुसल्मा हूँ वाप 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 क्या कहना है क्या कहना है जिंदाबाद हुसेन हैदरी